फिर हम बात करेंगे jto के jito coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, एंट्री लेवल्स, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 1.56 यूएसडी पर ट्रेड कर रहा है। कल के बीटीसी के फ्लक्चुएशन की वजह से, मार्केट डंप की वजह से इस कॉइन ने नया लो बनाया, जहां पर 1.3 यूएसडी पर इस कॉइन की प्राइस चली गई थी। ऑलमोस्ट 40% का क्विक डंप इसकी प्राइस में देखने को मिला। हालांकि सभी अल्ट्स में इसी टाइप का डंप देखने को मिला। अभी ये कॉइन और भी नए लेवल पर, नए लोवेस्ट एरिया पर ट्रेड कर रहा है, जहां पर एक अच्छी अपोस्टी वापस से इस कॉइन के अंदर निकल के आ रही है। जो भी इस कॉइन में एंट्री देख रहे हैं उनके लिए बात करेंगे कौन से आपके लिए एंट्री पॉइंट्स रहेंगे और आने वाले दिनों में टारगेट्स क्या रहेंगे। और जिन्होंने प्रीवियसली ऊपर वाले लेवल्स पर बाई किया हुआ है उनके पोर्टफोलियो में अभी लॉस देखने को मिल रहा होगा, तो किस लेवल तक ये कॉइन जल्दी रिकवर करेगा, कितना टाइम लगेगा ओवरऑल मूवमेंट में, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके, क्रिप्टो क्वेरीज रिजोल्व की जाएगी, अपडेटेड लेवल सिग्नल शेयर की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हो, इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। 1.56 पर अब ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। डेली का चार्ट ओपन करें तो इस कैंडल में हमें बड़ा डंप देखने को मिला। इससे पहले भी बीटीसी की थोड़ी सी फ्लक्चुएशन की वजह से इस कॉइन ने 2 यूएसडी वाला अपना जो प्रीवियस लेवल है उसको भी ब्रेक कर दिया था, उससे नीचे प्राइस आ गई थी। वहाँ पर इस कॉइन ने 1.8, 1.75 यूएसडी वाला लो बनाया था। उसके बाद में एक अच्छी स्टेबिलिटी 1.8, 1.9 यूएसडी वाले लेवल पर थी। 2 यूएसडी वाले लेवल को भी इस कॉइन ने ट्राई किया था, लेकिन कल की जो डंप है, कल की जो फ्लक्चुएशन है, उसमें इस कॉइन ने नया लो बनाया, 1.32 पर प्राइस आ गई। अब यहाँ पर क्या सिचुएशन हो रही है, बीटीसी में क्यों डंप देखने को मिल रहा है, किस वजह से ये बड़ा डंप है। एक वेबसाइट है, एक क्रिप्टो से रिलेटेड इंफॉर्मेशन स्प्रेड करती है, मैट्रिक्स स्पॉट करके, उसकी तरफ से एक ब्लॉग पोस्ट किया गया कि भाई जो बिटकॉइन ईटीएफ जो है, जो फाइल किए गए हैं वो जनवरी मंथ के अंदर रिजेक्ट हो जाएंगे, सारे सिक्योरिटी एक्सचेंज रिजेक्ट कर देगा। सिर्फ इतनी सिंपल सी न्यूज़ निकल के आई। और इस न्यूज़ की वजह से ये कोई ऐसा अनाउंसमेंट नहीं हुआ कि सिक्योरिटी एक्सचेंज ने अनाउंस किया या किसी जो भी जिन्होंने एप्लीकेशन फाइल की है उनकी तरफ से अनाउंस है। ये सिर्फ और सिर्फ एक वेबसाइट की तरफ से एक ब्लॉग शेयर किया गया। जैसे हमारे यहाँ इंडिया के अंदर क्या होता है, बहुत सारी न्यूज़ चैनल्स वगैरह है, वो किसी भी अगर स्टॉक वगैरह से रिलेटेड कि भाई ये दिवालिया हो गया, कि इसको जेल हो रही है, मतलब न्यूज़ अलग है और ये हर चीज़ अलग है, तो एकदम से शेयर गिरने लगता है।
तो इसी टाइप से ये चीज़ें देखने को मिली और एकदम से फिर प्रेशर बनाया गया, बीटीसी में डंप देखने को मिला। तो अभी आप ये देख रहे होंगे कि बीटीसी में डंप तो हुआ है, दूसरे अल्ट्स कॉइन में भी उसके साथ साथ डंप हुआ, लेकिन जो कॉइन्स ओवरऑल बुलिश थे, जिनमें अच्छा मोमेंटम था, वो कॉइन मूव करके रिकवर कर गए और जिस लेवल पर ट्रेड कर रहे थे डंप के टाइम पे उस लेवल से ऊपर ट्रेड कर रहे। जैसे ये कॉइन 1.8 यूएसडी के ऊपर ट्रेड कर रहा था, तो वो कॉइन्स जो है वो 1.8 से ऊपर 1.9 या 2 यूएसडी पर ट्रेड कर रहा है, प्रीवियस लेवल से ऊपर। अगर यहाँ पर हम बात करें तो टिया कॉइन आप देख सकते हैं, ORDI कॉइन देख सकते हैं, मूवर कॉइन देख सकते हैं, इसके अलावा साइबर कॉइन देख सकते हैं, PERP कॉइन देख सकते हैं, स्ट्रक्स कॉइन देख सकते हैं। और ये सारे कॉइन्स में मैंने बहुत अच्छे लेवल्स पर आपको एंट्री शेयर की थी, बहुत अच्छे लेवल पर, मतलब वहाँ से आपने बाई करके रखा हुआ है उन कॉइन्स को, तो वो कॉइन 50% से भी ज़्यादा प्रॉफिट के अंदर। तो मैं इसलिए ये चीज़ें बता रहा हूँ क्योंकि आपके द्वारा बहुत ज़्यादा comment jito coin, J two coin, J T O coin, तो ये प्रॉब्लम इसलिए क्रिएट हो रही है, एक पर्टिकुलर कॉइन के डंप होने से आपको प्रॉब्लम इसलिए क्रिएट हो रही है क्योंकि आपने डाइवर्सिफाई पोर्टफोलियो नहीं रखा। आपने जो भी कैपिटल थी वो एक न्यू लिस्टिंग कॉइन जो कि हाल ही में लिस्ट हुआ है, उसका फंडामेंटल क्या है, थोड़ा सा किस लेवल पर स्टेबिलिटी मेंटेन करेगा, एक बार हमने प्रॉफिट जनरेट कर लिया, उसके बाद थोड़ा हमें वेट करना चाहिए और एंट्री लेना अच्छी बात है क्योंकि अभी रिसेंटली अगर बात करें तो बहुत सारे न्यू लिस्टेड कॉइन 1000% से भी ज़्यादा मूव कर गए। तो लिस्टिंग के साथ अच्छा मूवमेंट होता है, लिस्टिंग के बाद भी अच्छा मूवमेंट होता है, तो एंट्री लेना अच्छी बात है, लेकिन पूरी कैपिटल लगाना अच्छी बात नहीं है। अगर आप डाइवर्सिफाई पोर्टफोलियो रखते तो सिर्फ और सिर्फ आपका यही कॉइन लॉस के अंदर होता है या एक आध कॉइन और लॉस के अंदर होता है। जबकि मैंने जो कॉइन्स बताए हैं उनमें से अगर आप पांच कॉइन पर्टिकुलर चूज कर लेते कि भाई ये पांच कॉइन्स हमें अपने पोर्टफोलियो में ऐड करना है, तो उनमें से अभी आपके मिनिमम तीन कॉइन्स जो है वो आपके प्रॉफिट के अंदर होते, लॉस नहीं होता। भले बीटीसी की बीटीसी में जो डंप हुआ, कॉइन्स में फोर्टी परसेंट तक का अल्ट्स में, सभी अल्ट्स में डंप हुआ, लेकिन वो वापस रिकवर कर गए, वापस ऊपर ट्रेड कर रहे हैं। तो आपको इतनी घबराहट नहीं होती, आप पर्टिकुलर कॉइन पर फोकस नहीं करते और उस पर डिपेंड नहीं रहते। और यही प्रॉब्लम होती है जब आप डाइवर्सिफाइड पोर्टफोलियो नहीं रखते हैं, प्रॉपर स्ट्रेटजी फॉलो नहीं करते, प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट फॉलो नहीं करते हैं, तो इसी टाइप की प्रॉब्लम क्रिएट होती है। आपका फंड इस कॉइन में है, किसी का फिफ्टी परसेंट डाउन के अंदर है, किसी का थर्टी परसेंट डाउन के अंदर है। अब आपको रिकवरी का वेट करना पड़ेगा, जब तक रिकवर नहीं होगा तब तक आप मार्केट को सिर्फ वॉच कर पाएंगे, ट्रेड नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपकी कैपिटल स्टक है और ज़्यादा टाइम हो जाएगा तो फिर आप इसको लॉस में सेल कर देंगे। तो ये प्रॉब्लम इसीलिए क्रिएट होती है। और मेरा खुद का, मैं पर्सनली आपका अगर बताऊं तो मेरी खुद का इन्वेस्टमेंट इस कॉइन का है थर्टी परसेंट के अराउंड में डाउन है, क्योंकि बीटीसी की फ्लक्चुएशन की वजह से इसमें ड्रॉप देखने को मिला है। और बीटीसी की जो फ्लक्चुएशन है उस फ्लक्चुएशन को कोई नहीं कह सकता कि ये इस टाइप का डंप अभी दो मिनट बाद होने वाला है या दस मिनट बाद होने वाला है। भाई सामने वाली जो न्यूज़ एजेंसी है उसकी तरफ से पोस्ट की गई, पोस्ट जैसे ही की गई, जिन लोगों ने वॉच किया, जो बड़े इंस्टीट्यूशंस वेल्स ने डंप कराया हो, कुछ नहीं कह सकते, तो एकदम से डंप हुआ। ये सिर्फ हम देख सकते हैं कि प्राइस कहाँ रुकने वाली है, डंप हो रहा है, बीटीसी कहाँ रुकने वाला है, किस लेवल पर इसको सपोर्ट है, उस सपोर्ट को मेंटेन करता है या नहीं करता, सिर्फ ये हम वॉच कर सकते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं कर सकते। हाँ, टेक्निकली अगर डंप होता है कि ऊपर वाले लेवल से रिजेक्शन फेस करने को मिला है 44,000 यूएसडी से, अभी ये मूव कर रहा है बीटीसी 44,000 यूएसडी वाला जो लेवल है वहाँ से रिजेक्शन फेस करने को मिल सकता है, तो आपको बहुत थोड़ा सा अवेयर रहना है, थोड़ा संभल के रहना है, तो वो चीज़ें हो सकती है। लेकिन इस टाइप का डंप कोई भी प्रेडिक्ट नहीं कर सकता है। एकदम से सिक्योरिटी एक्सचेंज की तरफ से कोई अनाउंसमेंट हो जाता है कि भाई ऐसा ऐसा होगा, डंप देखने को मिल जाता है, या फिर कोई पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आती, बड़ा ब्रेकआउट देखने को मिल जाता है। तो वो न्यूज़ जब हम देखते हैं उसके बाद पता चलता है कि हाँ ये ब्रेकआउट इस वजह से हो रहा है, ये डंप हो रहा है तो ये डंप इस वजह से हो रहा है। तो jto coin में हालांकि टू यूएसडी से नीचे नीचे की जो एंट्री है वो सेफ एंट्री है, कोई बहुत ज़्यादा रिस्क एंट्री नहीं है, ये डंप नहीं होता, इस टाइप की सिचुएशन नहीं होती, तो ये कॉइन उस लेवल को मेंटेन करता। और जो हमने आपको दो दिन पहले 1.9, 1.7 के लेवल्स बताए थे वहाँ पर एंट्री ली होगी तो आप बहुत ज़्यादा लॉस के अंदर नहीं होंगे। 2.2 और 1.9 की एक टाइम एंट्री बताई थी, ये लगभग लगभग सेफ एंट्री है और इन लेवल्स को ये कॉइन रिकवर तो करेगा ही, आपको प्रॉफिट भी देकर चला जाएगा। उससे ऊपर की एंट्रीज जो है वो थोड़ी ऊपर वाले लेवल पर है, थोड़ा टाइम आपको रिकवरी के लिए वेट करना पड़ सकता है, यानी कि 2.2 से ऊपर अगर बात करें तो आपको वन मंथ भी लग सकता है या उससे थोड़ा बहुत ज़्यादा टाइम भी लग सकता है। और बीच में अगर बीटीसी वापस एक आध इस टाइप की फ्लक्चुएशन देखने को मिल जाती है तो फिर वापस बीच में बीटीसी के साथ तो डंप करेगा। लेकिन ओवरऑल ये है कि यहाँ से ये जो लेवल है, मतलब इस कॉइन का 1.8 है 2 यूएसडी वाला जो लेवल है, इस लेवल को क्रॉस करने के बाद वापस इस कॉइन में अच्छा मूवमेंट देखने को मिलेगा और ये अच्छे लेवल्स को ट्राई करेगा। अब जो एंट्री देख रहे हैं वो इस लेवल पर बाई कर सकते हैं, ये और लोवेस्ट एरिया है, यहाँ से आपको 1.8 तक ये कॉइन मूव करेगा। अभी एक दो दिन के अंदर वापस जब बीटीसी 43,000 से ऊपर अभी एक आध बार ट्राई कर चुका है, 44, 44,000 से ऊपर ट्राई करेगा तो ये कॉइन भी 1.8 से ऊपर वापस ट्रेड करता है और दिख जाएगा, तो वहाँ आपके पोर्टफोलियो में प्रॉफिट रहेगा। तो 1.5, 1.6 के अराउंड में आपकी फर्स्ट एंट्री हो जाएगी। सेकंड एंट्री के लिए आपको 1.4 की बाई लिमिट लगा कर रखनी 70-30 के रेशो में। Quick targets 2.2 USD first target, second target आपके लिए रहेगा 2.4 यूएसडी वाला लेवल। इन लेवल्स पर आपको 60-40 के रेशो में सेल करना, 1.55 और 1.4 की एंट्री आपकी हो जाएगी। इसके अलावा जो भी नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, crypto queries updated level signal share की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे। वीडियो सब एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.